नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, पास में जो बेल आइकन है घंटा है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आप सभी को आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है और बिल्कुल फ्री भी, तो ज़रूर ये चीज़ें कर लीजिएगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ वो ये है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो आप लोग उसको भी जाकर ज्वाइन कर लें। इसकी जो लिंक है वो मैंने आपको कमेंट में दे दी है। लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, जो भी मेरी अपडेट होगी, अगर मैं कैप्टन वाइस कैप्टन तक चेंज करूंगा तो छोटी सी छोटी इन्फॉर्मेशन मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करता हूं बिल्कुल फ्री में। और मेरी जो हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होती है, जिस टीम के साथ मैं खुद कॉन्टेस्ट ज्वाइन करता हूँ वही टीम मैं आपको भी प्रोवाइड कराता हूँ। तो अगर आप चाहते हैं आपको वो टीम मिले तो जाकर हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। कमेंट सेक्शन में जो पहला कमेंट होगा वो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक होगा, उस पर आप जैसे क्लिक करेंगे सीधा हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेंगे। तो जाकर ज़रूर ज्वाइन कर लेना हमारे टेलीग्राम चैनल को, ये भी आपके लिए बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग जो मैच कवर करने वाले हैं वो है E C S T ten Barcelona का आज के दिन का पहला मुकाबला। सीरीज वाइज देखा जाए तो छठा मुकाबला। यहाँ पर जो दोनों टीम है वो इस टूर्नामेंट में अपना पहला मुकाबला खेलेंगी। पहली टीम है PAK और दूसरी टीम है यहाँ पर PIC। तो दोनों टीम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो सब मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, तो इसीलिए वीडियो को पूरा वॉच करेगा और कोशिश करेगा कि आप लोग वीडियो को स्किप ना करें। तो दोस्तों मैं चलता हूँ अपने नोट्स की तरफ, जहाँ पर मैंने आपको दोनों टीम से related important stats plus batting order की जानकारी दी है। तो चलिए चलते हैं। तो अगर यहाँ पर मैं बात करूँ ग्राउंड की तो सेम वेन्यू है मोंटजुइक ओलंपिक ग्राउंड जो कि स्पेन में है। टाइमिंग एक बजे। पिच रिपोर्ट यहाँ पर देखिए मैं बता देता हूँ, सेकंड इनिंग में यहाँ पर चेस करना थोड़ा सा इजी रहता है। कल भी आपने देखा होगा चेसिंग थोड़ी सी यहाँ पर ईजी रही थी। बाकी अगर यहाँ पर मैं बात करूँ एवरेज स्कोर एक सौ दस आपको बनता हुआ नजर आएगा, जो कि एक अच्छा स्कोर है T10 मैचेस में। अब मैं बात करता हूँ दोनों टीम्स के बैटिंग ऑर्डर की। तो देखिए सबसे पहले बार्सिलोना की मैं बात करूँ तो इनकी तरफ से इश्तियाक इश्तियाक नाजिर और यहाँ पे रमीज़ महमूद इनिंग की शुरुआत कर सकते हैं बार्सिलोना की तरफ से। उसके अलावा यहाँ पे शहजाद खान, शाहिद इकबाल, रजा बकर, शहजाद ये आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखाई देंगे नंबर तीन, चार, पाँच पर। उसके अलावा यहाँ पर जो नाजिर कुर्रम नाजिर हो गए, कुर्रम हो गए, वो इस टीम के मेन ऑलराउंडर भी, यानी आपको जो इश्तियाक नाजिर है वो बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी भी करते हुए नजर आएंगे, डेथ ओवर में भी बॉलिंग करा सकते हैं। उसके अलावा सलीम हैदर, आजिम अजम इस टीम के एक और मेन गेंदबाज रहने वाले हैं। अब मैं बात करता हूँ पाक की, तो उनकी तरफ से देखिए मोहम्मद ईसन और यहाँ पे मोहम्मद यासिन इनिंग की शुरुआत करेंगे। मोहम्मद बाबर और सिकंदर अली, शिरोज अहमद इस टीम के लिए मिडल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। शिरोज अहमद और मोहम्मद यासिन इस टीम के मेन ऑलराउंडर्स भी हैं, तो ये भी बहुत ही अच्छे प्लेयर हैं। इसके अलावा सिकंदर अली भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहने वाला है। सिरोज अहमद, फैजल शाह, शमी उल्लाह और मोहम्मद यासिन इस टीम के लिए डेथ ओवर्स में भी बॉलिंग करा सकते हैं। ओपनर्स के ऊपर मैं एक बार आपको और रिपीट करा देता हूँ। देखिए बार्सिलोना की तरफ से इश्तियाक नाजिर और रमीज़ महमूद इनिंग की शुरुआत कर सकते हैं। इश्तियाक नाजिर जो हैं वो गेंदबाजी भी कराएंगे दो ओवर की। उसके अलावा अगर मैं बात करूं पाक आई केयर की, तो उनकी तरफ से यहाँ पर ईशान इनिंग की शुरुआत करेंगे मोहम्मद यासीन के साथ। मोहम्मद यासीन भी बैटिंग के साथ साथ गेंदबाजी कराएंगे।
अब मैं बात करता हूँ दोनों टीम्स के प्लेइंग इलेवन की। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा पक सलोना की। तो उनकी तरफ से इश्तियाक नाजिर, शहजाद खान, रजा वकस, शहजाद रमीज़ महमूद, शाहिद इकबाल, अतिकुर रहमान, अदालत अली, खुर्रम जावेद, तहजीब हसन, सलीम हैदर, अजीम आजम आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। वहीं पर पकाई की पाक आई केयर की तरफ से मोहम्मद ईसन, समीउल्लाह, मोहम्मद यासीन, शेरोज अहमद, मोहम्मद बाबा, सिकंदर अली, मोहम्मद कमरान, आतिफ महमूद, फैज़न रजा, फैज़ल साहब को खेलते हुए नजर आएंगे। मैं बात करता हूँ यहाँ पर नाजिर की। तो इश्तियाक नाजिर ने सात मैचेस खेले हैं, जहां पर इन्होंने 160 रन और दो विकेट निकाले हैं अपने सात मैचेस में। शहजाद खान ने सात मैचेस में निन्यानवे रन नौ विकेट निकाले हैं। रमीज़ महमूद ने यहाँ पे सात मैचेस में एक सौ उन्नीस रन बनाए हैं। शाहिद इकबाल ने सात मैचेस में बहत्तर रन बनाए हैं। अदालत अली ने एक मैच खेला है, ना ही रन बनाए ना विकेट निकाले। राजा वकस ने छः मैचेस में अट्ठासी रन बनाए हैं। अतीकुर रहमान ने आठ मैचेस में सत्तावन रन। खुर्रम जावेद की मैं बात करूँ चौवन रन एक विकेट निकाला है। सलीम हैदर ने यहाँ पर चार विकेट निकाले हैं। अजीम आज़म ने पाँच मैचेस में चार विकेट निकाले हैं। यहाँ पर एक प्लेयर है मोहम्मद ईसान, बहुत ही अटैकिंग प्लेयर है T10 का, नौ मैचेस में दो सौ उन्नीस रन, तो सोच सकते हैं आप लोग इसकी बैटिंग का अंदाजा। सिकंदर अली तेरह मैचेस दो सौ तिरासी रन सात विकेट। मोहम्मद यासीन ने नौ मैचेस में एक सौ बयासी रन दस विकेट। सिरोज अहमद ने छः मैचेस में तीन विकेट चौवालीस रन। आतिफ महमूद ने सात मैचेस में तीन विकेट। मोहम्मद बाबर ने दस मैचेस में तीन सौ तीन रन पंद्रह विकेट। असद अब्बास ने सात मैचेस में चौंसठ रन एक विकेट निकाला है। फैजल शाह ने आठ मैचेस में सात विकेट निकाले। मोहम्मद कमरान ने छः मैचेस में एक सौ बारह रन चार विकेट निकाले। समीउल्लाह ने चार मैचेस में सात विकेट निकाले हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको ये वीडियो अभी तक बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को अगर आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटा है उसको ज़रूर दबा दें ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। बाकी अगर आप लोग चाहते हैं किसी भी मैच की आपको फाइनल टीम मिल जाए बिल्कुल फ्री में, तो ज्वाइन करिए टेलीग्राम। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक नहीं, चैनल का नेम मिलेगा, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। जैसे आप लोग कमेंट सेक्शन में जाएंगे आपको पहला कमेंट जो मिलेगा वो हमारा चैनल का लिंक होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे सीधा आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहुँच जाएंगे। उनतीस सौ से ज़्यादा लोग आपको वहाँ पर जुड़े हुए मिलेंगे, आपको भी ज्वाइन कर लेना है और फ्री टीम्स का बेनिफिट आपको मिलने लगेगा। तो दोस्तों मैं चलता हूं Dream11 की तरफ और आपको कमाल की टीम क्रिएट करके दिखा देता हूं। तो मैं बात करूं सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन की, तो मैंने आपको बता दिया यहाँ पर एक प्लेयर है अमीसान, बहुत ही अटैकिंग फॉर्मेट का प्लेयर है, बहुत ही ज़्यादा अटैकिंग क्रिकेट खेलता है, ओपन करते हुए आपको नजर आ जाएगा, चेस करते हुए और भी ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। तो इसको आपको कैप्टन बना देना है अपनी टीम का। वैसे तो ये बॉलिंग नहीं कराएगा, पर कैप्टन अगर आप इनको बनाते हैं तो आपके अपोनेंट का भी ये कैप्टन बना होगा। बाकी ये बॉलिंग नहीं कराएगा, मैं आपको अभी बता देता हूँ। अगर ये आउट हो जाए तो आपका कैप्टन का पॉइंट भी जा सकता है बेफालतू में, तो इसीलिए अगर आप चाहें तो पहले मैच में इसको कैप्टन ना बनाएं। बाकी हो सकता है कि आपके अपोनेंट में ये कैप्टन बना हुआ हो। बैटिंग सेक्शन की अगर मैं बात करूं तो नाजिर को मैं डेफिनेटली अपनी टीम में पिक करूंगा, बता दिया मैंने इनके बारे में, बैटिंग प्लस बॉलिंग करा सकते हैं। आर महमूद हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके अलावा यहाँ पे मोहम्मद यासीन को देखिए, बहुत ही कम लोगों ने पिक करके रखा, आपको इनको पिक कर लेना, खेलता हुआ नजर आ जाएगा। बहुत ही अच्छा प्लेयर है, ओपन करता हुआ और साथ में दो ओवर बॉलिंग कराएगा अपनी टीम के लिए। इसके अलावा मैं यहाँ पर किसी और को प्लेयर को नहीं पिक करूंगा। अफजल की पिक है, खालिद की पिक आप लेना चाहें ले सकते हैं। पहला मैच है, परसेंटेज के ऊपर फोकस ना करें, नॉलेज के ऊपर फोकस करें।
ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर जावेद हो गए, अहमद हो गए, इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। उसके अलावा मैं यहाँ पर खान को भी अपनी टीम में पिक कर सकता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर्स को अपनी टीम में जगह दीजिए। बैटिंग सेक्शन में चलिए हम लोग यहाँ पे अफजल को अपनी टीम में पिक कर लेते हैं। तो टोटल मैंने यहाँ पर फोर फोर प्लेयर दोनों टीम्स के पिक कर लिए हैं। बैलेंस टीम बनाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि पहला मैच कोई भी टीम किसी भी टीम पर भारी पड़ सकती है। बॉलिंग की मैं बात करूँ, यहाँ पर मैं एस हैदर को पिक करूँगा, ए महमूद को पिक करूँगा। बाकी क्रेडिट प्रॉब्लम आपको देख सकते हैं, नज़र आ रही होगी। तो यहाँ पर देखिए मुझे यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से ड्रॉप करना ही पड़ेगा अफजल को, चाहे तो मैं खालिक को यहाँ पे रख सकता हूँ, लेकिन फिर ज़्यादा प्लेयर्स जो है वो हमारी तरफ पाक के हो जाएंगे, तो इसलिए मैं इनको नहीं पिक करने वाला हूँ। मैं यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन में महमूद को पिक करूँगा। कमरन को अगर मैं लेता हूँ तो भी क्रेडिट प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर मैं अतीक रहमान को भी करता हूँ। आठ क्रेडिट में मैं नीचे से आजम को पिक कर लेता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार की जो ये टीम है वो मैंने क्रिएट की है। आपको यहाँ पर एक तरफा टीम देखने को मिल रही होगी। सात प्लेयर मैंने पाक के ले लिए हैं। तो यहाँ पर एक चेंज आप ये कर सकते हैं कि एस खान को ड्रॉप कर दें, इनको ड्रॉप करने के बाद आप लोग यहाँ पे अफजल को अपनी टीम में पिक कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार का भी आप लोग कॉम्बिनेशन क्रिएट कर सकते हैं। अपनी इस टीम में मैं बात करूं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की, मैं किस प्लेयर को दूंगा, तो मैंने आपको बता दिया था कि सभी लोग ईसन को ही बनाएंगे क्योंकि बहुत ही अटैकिंग खतरनाक बल्लेबाज है T10 का। तो अगर आप बनाना चाहें इनको बना सकते हैं। वाइस कैप्टन आप लोग यहाँ पे यासीन को बना सकते हैं। अगर इनिंग की शुरुआत करते हैं, पहला मैच अगर करेंगे तो आप जान जाएंगे कि पहला मैच देखिए इसका परसेंटेज 0.81% है, दूसरे मैच में इसका परसेंट देखिएगा बढ़ेगा अगर ये खेलता है अच्छा पहले इस T10 में, तो रिस्क लेना चाहे आप ले सकते हैं। बाकी मैं कैप्टन यहाँ पे ईसन, वाइस कैप्टन के जावेद को बनाऊंगा। हो सके तो आप लोग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी रिवर्स कर दीजिए क्योंकि हो सकता है ईसन जो है वो आउट हो जाए पहले मैच में, अच्छा ना खेल पाएँ, क्योंकि हो सकता है, आम बात है। और अगर ये आउट हो गए तो आपको बॉलिंग से तो पॉइंट नहीं देंगे, विकेट कीपिंग से भले ही पॉइंट दे सकते हैं, लेकिन जो जावेद है वो बॉलिंग प्लस बैटिंग आपको दोनों से पॉइंट दे सकते हैं। तो चाहें तो आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन चेंज कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी है। अभी के लिए मैं सेफ टीम क्रिएट कर देता हूँ ताकि हमारा कोई भी यूज़र लॉस में ना हो। तो एक बार आप लोग हमारी इस टीम का प्रीव्यू देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जहां पर भी आप लोग प्ले कर रहे हो वहां पर जाकर हमारी इस टीम को सेव कर सकते हैं। बाकी लाइनअप के बाद जो भी मेरी फाइनल टीम होगी, अगर हमारा कोई भी प्लेयर यहाँ पर नहीं खेलता है तो जो भी मेरी फाइनल टीम होगी लाइनअप के बाद वो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर पहुँचा दूंगा, बिल्कुल फ्री में, एक भी पैसा आपसे नहीं मिले पड़ेगा। तो जाकर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। उनतीस सौ से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइंड है वहाँ पर और फ्री टीम्स का प्रॉफिट उठा रहे हैं। तो आप लोग अगर अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो जाकर ज़रूर ज्वाइन कर जाइए, कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। तो दोस्तों मिलूंगा मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जहां भी रहिएगा सुरक्षित रहिएगा, हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। और जहां पर भी आप लोग प्ले करें, जहां पर भी आप इन्वेस्ट करें, ऑलवेज विन करें हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो दोस्तों मिलूंगा मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।